नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का i.b gs center में स्वागत है। मेरा नाम इंद्रभान, जो इस चैनल पर नया है कृपया सब्सक्राइब करें। आज का जो प्रैक्टिस सेट है किस पे आधारित है, वो खजुराहो मंदिर, एलोरा, अजंता की गुफाएं और नागर शैली, द्रविड़ शैली, बेसर शैली में जो मंदिर निर्मित हुए हैं उन्हीं के बारे में हम यहाँ पे lecture लेने वाले हैं या प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें हम लिए हैं। शुरू से लेकर इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो प-, और इसी में सभी का, जैसे खजुराहो का, एलोरा का, एल-, एलोरा, एलोरा का और अजंता का, इन सभी का जो है हम बढ़िया से व्याख्या भी करने वाले हैं। ठीक है, तो बात करते हैं पहला क्वेश्चन, खजुराहो मंदिर स्थापत्य के निर्माण में सहयोगी था, कौन था? चार ऑप्शन है, चंदेल, दूसरा है गुर्जर प्रतिहार, तीसरा है चाहमान, चौथा है परमार। तो इसमें जो ऑप्शन ए सही है वही अर्थात चंदेल, चंदेल ही सही है इसमें ऑप्शन ए। ये खजुराहो मंदिर के स्थापत्य में सहयोगी था। खजुराहो मंदिर का जो निर्माण होता है दोस्तों वो 950 ईस्वी से लेके एक हज़ार पचास के एक हज़ार पचास ईस्वी के बीच में किया गया है। किसने करवाया था? चंदेलों ने करवाया था। खजुराहो जो मंदिर है ये तीन समूहों में बटा है, एक पूर्वी भाग में बटा है, दूसरा पश्चिमी समूह में और तीसरा दक्षिण समूह में। ठीक है, पूर्वी समूह, पश्चिमी समूह और दक्षिणी समूह। क्या? पूर्वी समूह, पश्चिमी समूह और दक्षिणी समूह। तो पूर्वी समूह में हम एक क्या देखते हैं, पूर्वी समूह में आपको जैन संबंधित, क्या जैन संबंधित, ये इसे आप अपने दिमाग में दोस्तों छाप लीजिए। पूर्वी समूह, खजुराहो के पूर्वी समूह में जैन, अ, मंदिर हमें देखने को मिलते हैं। कौन से मंदिर? जैन मंदिर देखने को मिलते हैं। तो जैन मंदिर में किसके किसके मंदिर हैं? जैसे पार्श्वनाथ के जो तेईसवें तीर्थकर हैं उनका मंदिर हमें देखने को मिलता है खजुराहो मंदिर के पूर्वी भाग में। तो पार्श्वनाथ का मंदिर, शांतिनाथ का जैन मंदिर, इसके साथ में क्या, इसके साथ इसके साथ में और हम आपको बता दो जो, जो ये आपको मंदिर मिल रहा है तो पार्श्वनाथ और इसके साथ शांतिनाथ, ये सब किससे? दिगंबर संप्रदाय से थे। क्या दोस्तों? दिगंबर संप्रदाय से थे। तो क्वेश्चन यही पूछेगा कि खजुराहो के जो पूर्वी समूह में मंदिर स्थापित हैं वो किस संप्रदाय से संबंधित था? तो जैन संप्रदाय के, दिगंबर संप्रदाय से संबंधित था। जैन धर्म के दिग-, दिगंबर संप्रदाय से संबंधित था। कौन? खजुराहो के, खजुराहो मंदिर के स्था-, के स्थापत्य में जो पूर्वी समूह आते हैं उनके अंतर्गत। ठीक है, पूर्वी समूह में जैन के दिगंबर संप्रदाय आते हैं। इसी के साथ में कौन-कौन मंदिर है? पार्श्वनाथ और शांति, शांतिनाथ जैन का मंदिर। तो ये व्याख्या कर चुके हैं दोस्तों। और कुछ मंदिर आते हैं उसे भी लिख लीजिए। वामन मंदिर, क्या वामन मंदिर भी पूर्वी समूह में आता है, और जावरी मंदिर। ये इतने क्या चार मंदिर हैं आपको याद करना है। कौन? वामन मंदिर, जावरी मंदिर, पार्श्वनाथ जैन मंदिर, शांतिनाथ जैन मंदिर जो है ये है, ये खजुराहो के पूर्वी समूह के अंतर्गत आते हैं। अगर आप tgt, pgt या net jrf, PCS, IAS की तैयारी कर रहे हैं तो इतना तो आपको डीपली ज्ञान रखना ही पड़ेगा, क्योंकि ये art and culture का क्वेश्चन है।
और बात करते हैं आगे, अगला क्वेश्चन है, कह रहा है खजुराहो का कंदरिया महादेव मंदिर, क्या कंदरिया महादेव मंदिर पूछ रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है कंदरिया महादेव मंदिर, तो किसने बनवाया था? तो वही क्वेश्चन है रिपीटेड, चंदेलों ने बनवाया था, ठीक है। और बात करते हैं दोस्तों, तो पीछे हम बात किए थे दोस्तों पूर्वी समूह के बारे में, खजुराहो के पूर्वी समूह, और <clears throat> अब हम बात करेंगे यहाँ पे पश्चिमी समूह, क्योंकि ये क्वेश्चन जो संबंधित है ये पश्चिमी समूह से संबंधित है। तो जो कांदरिया महादेव मंदिर है, क्या कंदरिया महादेव जो मंदिर है ये पश्चिमी समूह का मंदिर है, ठीक है। ये सबसे बड़ा, यानी कि खजुराहो मंदिर निर्माण में स्थापत्य में देखें तो सबसे बड़ा जो स्थापत्य देखने को मिलता है वो कंदरिया महादेव का मंदिर है। क्या कंदरिया महादेव का मंदिर ये सबसे बड़ा स्थल है क्या, या स्मारक है किसमें? खजुराहो स्थापत्य में। खजुराहो स्थापत्य में सबसे बड़ा स्मारक कौन सा है? कंदरिया महादेव का मंदिर। ये भगवान शिव से संबंधित है, ठीक है, भगवान शिव से संबंधित है। तो इसको किसने बनवाया था? चंदेल। और ये पश्चिमी समूह का मंदिर है, क्या खजुराहो के पश्चिमी समूह का ये मंदिर है। और इसके अंतर्गत कौन कौन से मंदिर आते हैं उसको भी आप अपने दिमाग में छाप लीजिए, उसके साथ में कॉपी में भी उतार लीजिएगा, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा भूलेंगे, बता दे रहे हैं। लक्ष्मण, लक्ष्मण मंदिर, लक्ष्मण मंदिर और वराह मंदिर, क्या लक्ष्मण मंदिर, वराह मंदिर और कंदरिया का महादेव मंदिर जो है, ठीक है, सिंह मंदिर और देवी जगदम्बा मंदिर, सूर्य का, सूर्य का, सूर्य मंदिर या इसी को चित्रगुप्त भी कहा जाता है। ये एकमात्र मंदिर है, सूर्य का मंदिर यहाँ पे है, कहाँ? ये पश्चिमी समूह में है, एकमात्र इसी को चित्र, चित्रगुप्त भी कहा जाता है। और जो कंदरिया का महादेव मंदिर है दोस्तों, ये पंचायन शैली में, क्या पंचायन शैली में बहुत इंपॉर्टेंट है, पंच आय, पंच आयन, ठीक है, क्या क्या पंचायन, पंचायन क्या दोस्तों, पंचायन समूह में, क्या पंचायन समूह में ये बनाया गया है। लिख नहीं रहा सही दोस्तों, कलम सही से काम नहीं कर रहा है। तो पंचायन समूह की शैली में इसका निर्माण किया गया है कंदरिया महादेव का मंदिर का, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसी के आधार, इसी पंचाय, पंचायन क्या पंचायन, पंचायतन क्या पंचायतन, इसी को पंचायन या पंचायतन शैली बोलते हैं दोस्तों। तो पंचायतन शैली के अंतर्गत ही विश्वनाथ मंदिर भी बनवाया गया है इसी में, किसी क, किस समूह में? तो पश्चिमी समूह में। तो इतना चीज़ आप याद रखिए। और फिर से एक बार दोहरा देते हैं, पश्चिमी समूह के मंदिर जो हैं तो सबसे इम्पोर्टेंट इसमें कंदरिया महादेव मंदिर है, ये सबसे बड़ा स्मारक मंदिर है खजुराहो मंदिर में। और इसी के साथ साथ में कौन कौन से मंदिर आपको मिलते हैं, तो लक्ष्मण मंदिर, लक्ष्मण मंदिर, वराह मंदिर और इसके साथ में सिंह, सिंह मंदिर, देवी जगदम्बा मंदिर और पंचायतन शैली पे विश्वनाथ मंदिर का निर्माण किया गया है, पार्वती मंदिर। इतने मंदिर जो हैं किससे संबंधित है? ये पश्चिमी समूह से हैं। इसे रिपीट करके भी सुन लीजिएगा और कॉपी में भी उतार लीजिए, दिमाग में भी छाप लीजिए दोस्तों। एक क्वेश्चन जब आता है ना तो यहीं से आता है और लड़के यहीं से गलती कर जाते हैं। और सबसे बड़ा जो मंदिर है वो कंदरिया महादेव है, इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा ये पश्चिमी समूह में, तो इसे अपने दिमाग में छाप लीजिए। इसके साथ में जैसे दशावतार मंदिर, ओ, ओ बराह मंदिर, क्या दोस्तों बराह मंदिर और सूर्य का चित्रगुप्त या सूर्य मंदिर, इसी को चित्रगुप्त मंदिर भी कहते हैं। ये सूर्य का एकमात्र मंदिर मंदिर है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सूर्य का एकमात्र मंदिर भी जिसे चित्रगुप्त मंदिर कहते हैं, खजुराहो के पश्चिमी समूह के अंतर्गत आता है। अब और बात करते हैं, कह रहा किस राजवंश ने भारत को प्रसिद्ध खजुराहो के मंदिर दिए, तो वही क्वेश्चन है, बार बार इधर उधर करके पूछ रहा है, चंदेल। क्या चंदेल दोस्तों। तो यहाँ पे हम क्या बात करने वाले हैं, अब दक्षिणी समूह बचा, तो दक्षिणी समूह में हम अगर देखते हैं तो दो प्रकार के, कौन कौन से, भगवान शिव के मंदिर और विष्णु के मंदिर। भगवान शिव के मंदिर में जो भगवान शिव का जो मंदिर पाया गया है उनमें सबसे इम्पोर्टेंट है दुल्हा देव। क्या दूल्हा देव, दुल्हा देव मंदिर जो है ये इम्पोर्टेंट है। इसे ये ये क्या दक्षिणी समूह का मंदिर है खजुराहो के, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे दिमाग में दोस्तों छाप लीजिए। और विष्णु का भी मंदिर यहाँ पे पाया गया है। और बता दें क्वेश्चन बहुत पूछता है कि यहाँ पे किस धर्म के मंदिर पाए जाते हैं, तो पीछे भी बताए थे, तो वैष्णव, शैव, शाक्त और जैन मंदिर, ठीक है, जैन के भी मंदिर पाए गए हैं। जैन के जैसे बताए पीछे पार्श्वनाथ और शांतिनाथ के क्या वहाँ पे मंदिर स्थापित किए गए हैं। और कौन, दिगंबर संप्रदाय से संबंधित मंदिर बनवाए गए हैं, ये पूर्वी समूह में आते हैं, ठीक है। तो ये तीन धर्म यानी कि चार धर्म, वैष्णव धर्म, शैव धर्म, शाक्त धर्म और जैन धर्म संबंधित है किससे, तो खजुराहो के मंदिर समूह से संबंधित है। आगे क्वेश्चन, चंदेल राजाओं ने निर्माण किया, तो इम्पोर्टेंट है, खजुराहो का जो स्थापत्य है वो चंदेल के राजाओं ने ही किया था। और सांची का इसमें जो है दोस्तों ऑप्शन में सांची, तो सांची का निर्माण, सांची का स्तूप जो है किसने निर्माण करवाया था, सम्राट अशोक ने करवाया था। लेकिन आगे चलकर क्या करता है, पुष्यमित्र शुंग जो था वो क्या करता है, इसको तोड़वा देता है। लेकिन ऐसा कहा जाता है इसी का पुत्र अग्निमित्र, क्या अग्निमित्र जो था उसका फिर से निर्माण करवाता है। अर्थात जब अशोक ने बनवाया था, किस प्रकार से बनवाया था, अशोक ने लकड़ी का बनवाया था, लेकिन अग्निमित्र जो था वो क्या करता है, अग्निमित्र इसके ऊपर बड़े-बड़े पत्थरों से पत्थरों से इसको ढकवाता है, ठीक है, यानी कि पत्थरों से निर्माण करवाता है किसे, दूसरी बार। तो दो राजा ही संबंधित हैं राज सांची के स्तूप से, कौन कौन, सम्राट अशोक ने इसे बनवाया था और दूसरी बार उसका जीर्णोद्धार किसने करवाया, तो इसका उद्धार अग्निमित्र शुंग ने करवाया था। उज्जैन, उज्जैन तो उज्जैनिया से संबंधित क्या है, उज्जैन में महाकाल मंदिर अभी इंपॉर्टेंट है, जल्द ही में दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महाकाल कॉरिडोर का उद्घाटन करके आए हैं, कहाँ से, उज्जैन से, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उज्जैन में महाकाल कॉरिडोर को महाकाल कॉरिडोर स्थापित किया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसे दिमाग में छाप लीजिए।
आगे बात करते हैं, खजुराहो के मंदिर संबंधित है तो बौद्ध धर्म से, हिंदू धर्म से, हिंदू धर्म और जैन धर्म और जैन धर्म से। तो आप पीछे ही पहले ही बता चुके हैं, यूपीपीसीएस दो हज़ार उन्नीस सौ तिरानवे में एक क्वेश्चन आया है, तो पीछे भी बता चुके हैं कौन सा सही है ऑप्शन, तो इसमें सी सही है, हिंदू और जैन से संबंधित यहाँ पे मंदिर बनाए गए हैं, ठीक है। हिंदू में कौन कौन से, जैसे क्या बोलते हैं, वैष्णव धर्म, शैव धर्म और शाक्त धर्म, ठीक है, ये तीन हिंदू में और जैन धर्म अलग यानी कि दूसरा धर्म यहाँ पे मंदिर बनाया गया है, देखा गया है, पाया गया है। इसके साथ में किस वंश के राजाओं ने खजुराहो स्थित मंदिरों का निर्माण, तो वही क्वेश्चन फिर से चंदेलों ने बनवाया था। आगे बात करते हैं, खजुराहो का मांगतेश्वर मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कह रहा है मा, मांत मांतगेश्वर, क्या मांतगेश्वर जो मंदिर है किससे संबंधित है, तो ऑप्शन ए है विष्णु, ऑप्शन बी है शिव, ऑप्शन सी है सूर्य, ऑप्शन डी है पार्वती। तो मांतगेश्वर जो है मंदिर है किससे संबंधित है, तो शिव से दोस्तों, क्या शिव से संबंधित है, बहुत इंपॉर्टेंट है। पार्वती मंदिर जो है ये भी किसमें पाया गया है, खजुराहो के पश्चिमी में, क्या अभी हम पीछे बात किए थे ना, तो पार्वती का मंदिर जो है जो हमें प्राप्त हुआ है खजुराहो के पश्चिमी समूह मंदिर में हमें देखने को मिलता है, ठीक है। और सूर्य मंदिर जो है, सूर्य का एकमात्र मंदिर, ये भी हमें पश्चिमी समूह में ही, कहाँ, खजुराहो के पश्चिमी समूह में ही देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ इसी के साथ साथ दोस्तों जो विष्णु के वराह मंदिर है ये भी पश्चिमी से पश्चिमी में ही मिलते हैं। तो मांत मांतगेश्वर जो मंदिर है और कंदरिया का महादेव मंदिर, ये सब संबंधित हैं पश्चिमी समूह। ये जो चार ऑप्शन आया है दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों, क्योंकि ये पश्चिमी समूह के ही ऑप्शन हैं, ठीक है। इसीलिए हमने यहाँ पे पूर्वी, पश्चिमी और दक्षिणी सभी समूहों का चर्चा विस्तृत कर दिया, ठीक है। तो आप भूलिएगा मत, उसे कॉपी में छाप लीजिए, क्योंकि जब क्वेश्चन आता है तो इसी प्रकार से आता है, जब रहेगा तो आपको आसानी होगी। तो विष्णु जो है, विष्णु का वराह मंदिर ये भी पश्चिमी समूह में खजुराहो के अंतर्गत आता है। सूर्य का एकमात्र मंदिर यहाँ पे है जिसे क्या कहा गया है, चित्रगुप्त, क्या चित्रगुप्त, ठीक है। इसी मंदिर को चित्रगुप्त के नाम से भी जाना जाता है। और पार्वती का मंदिर भी, ये भी पश्चिमी समूह के अंतर्गत आता है। इसका जो ऑप्शन सही है मांतगेश्वर मंदिर, वो शिव को समर्पित है। आगे कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा मंदिर खजुराहो में नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखो हम इतना पीछे बता दिए ना दोस्तों, अगर ये आपको नहीं पता होगा तो आप गलत करके ही आएंगे। अब बात करते हैं एक एक करके। कंदरिया महादेव मंदिर, चौंसठ योगिनी मंदिर, दशावतार मंदिर और चित्रगुप्त मंदिर, ठीक है। तो ऑप्शन देख लेते हैं कौन सही है इसमें। तो ऑप्शन जो खजुराहो मंदिर में स्थापित नहीं है वो है दशावतार मंदिर, ठीक है। तो इसके बारे में पहले हम चर्चा कर लेते हैं, दशावतार मंदिर कहाँ पे है, तो जब खजुराहो में नहीं है। ये एलोरा का मंदिर है। क्या? ये एलोरा का मंदिर है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए अजंता, एलोरा और खजुराहो इन्हीं के संबंधित जब क्वेश्चन पूछता है इन्हीं के ऑप्शन भी देता है और इन्हीं से क्वेश्चन भी पूछता है बहुत ज़्यादा। तो एलोरा, एलोरा जो मंदिर है, क्या एलोरा जो मंदिर है दोस्तों वो किससे संबंधित, दशावतार जो मंदिर है वो कहाँ पे है? एलोरा में स्थित है। कहाँ? महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। और बाकी तीनों ऑप्शन जो हैं ये एलोरा से ही संबंधित, ओ खजुराहो से ही संबंधित है। कौन कौन? कंदरिया महादेव, चौसठ योगिनी और चित्रगुप्त। चित्रगुप्त या जिसे सूर्य मंदिर कहा गया दोस्तों, देखो यहाँ पे चित्रगुप्त लिखा है, इसी को सूर्य मंदिर भी कहा गया है, तो इसे अपने दिमाग में छाप लीजिए। चौसठ योगिनी का जो मंदिर है बहुत इंपॉर्टेंट मंदिर है, ये भी किससे संबंधित है? खजुराहो मंदिर से ही। और कंदरिया महादेव स्मारक के रूप में अगर देखा जाए सबसे बड़ा मंदिर जो है वो कंदरिया महादेव मंदिर है। आगे बात करते हैं, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा विश्व धरोहर यानी विश्व धरोहर स्थल वर्ल्ड हेरिटेज साइट नहीं है। ये तीन आप चार ऑप्शन दिया है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सा पूछ ऑप्शन है? एक है ऑप्शन खजुराहो के मंदिर, दूसरा है भीमबेटका की गुफाएं, तीसरा है सांची के स्तूप, चौथा है मांडू का महल। तो इसमें ऑप्शन कौन सा सही है दोस्तों? इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ रहा है नहीं है, और कौन है तीनों जो हैं, तो ऑप्शन जो सही है ऑप्शन डी सही है। क्या ऑप्शन डी सही है? मांडू का महल। क्या मांडू महल जो है ये विश्व विश्व धरोहर स्थल में या विश्व विरासत स्थल में, इसी को विरासत भी कहते हैं धरोहर को, तो विश्व विरासत स्थल में इसको इसे शामिल नहीं किया गया, जबकि खजुराहो का मंदिर शामिल किया गया, सांची का स्तूप और भीमबेटका की गुफाएं ये सभी शामिल किए गए हैं किसमें? आपको विश्व धरोहर स्थल या विश्व विरासत स्थल में। आगे बात करते हैं, कह रहा है किस केंद्र में 100 से अधिक गुफाएं हैं? अजंता, कार्ले, कन्हेरी, राजगृह। तो ऑप्शन जो इसमें सही है दोस्तों, कह रहा है बौद्ध से संबंधित पूछ रहा है, तो सबसे सौ से अधिक गुफाएं हैं तो कौन है? कन्हेरी। क्या? कन्हेरी, क्योंकि अगर हम अजंता की बात करें तो अजंता में सिर्फ चौंतीस गुफाएं हैं। क्या चौंतीस गुफाओं का को ही हम देखे देख लिए हैं। और उसी के साथ में कार्ले, कार्ले जो मंदिर है ये कार्ले बौद्ध से संबंधित, क्या यहाँ पे भी बौद्ध से संबंधित ही हमें देखने को मिलते हैं, लेकिन लेकिन यहाँ पे सौ गुफाएं नहीं हैं। राजगृह, ये तो राजगृह जो है मगध, मगध साम्राज्य का क्या था? मगध साम्राज्य का ये राजधानी था। क्या कौन सा? राजगृह। राजगृह मगध साम्राज्य की राजधानी थी बिंबिसार के समय, ठीक है।
आगे क्वेश्चन कह रहा है आबू का जैन मंदिर या माउंट आबू का जैन मंदिर, ठीक है, किससे बना है? तो पत्थर उसमें कच रॉ मटेरियल पूछ रहा है, बलुआ पत्थर से, चूना पत्थर से, ग्रेनाइट से या संगमरमर से। तो इसका जो ऑप्शन सही है दोस्तों संगमरमर से। क्या? संगमरमर से। माउंट का दिलवाड़ा का माउंट आबू मंदिर या इसी को दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहते हैं या माउंट आबू का जैन मंदिर। या ऐसे भी क्वेश्चन पूछता है माउंट आबू पर, माउंट आबू पर किसके मंदिर स्थापित हैं? तो जैन धर्म या जैन मंदिर, जैन मंदिर स्थापित किए गए हैं माउंट, माउंट आबू पर। या दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ पे है? तो राजस्थान में, ठीक है। इसे आप इसी तरीके से क्वेश्चन पूछता है किससे निर्मित है, तो संगमरमर से। आगे बात करते हैं, अब क्वेश्चन एलिफेंटा से शुरू हो गया दोस्तों। तो कह रहा है एलिफेंटा की गुफाएं मुख्यतः निम्न धर्मों के मतावलंबियों के लिए उपयोग के लिए काटकर बनाई गई थी। क्वेश्चन फिर से, एलिफेंटा की गुफाएं मुख्यतः निम्न धर्म के मता मतावलंबियों के उपयोग के लिए काटकर बनाई गई थी। तो ऑप्शन दे रहा है ए बौद्ध धर्म, बी है जैन धर्म, सी है शैव धर्म और डी है वैष्णव धर्म। तो अगर हम एलिफेंटा की बात करें दोस्तों तो एलिफेंटा में मुख्यतः हमें कौन सी शैव धर्म बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। सबसे अधिक जो मूर्तियाँ हैं वो हमें शैव धर्म से देखने को मिलती है। तो दोस्तों हमने क्या बताया कि जो एलिफेंटा से संबंधित कुछ क्वेश्चन है बहुत पूछे जाते हैं। तो एलिफेंटा में हमें दो धर्म के मंदिर हमें देखने को या गुफा देखने को मिलते हैं। कौन-कौन? एक शैव धर्म से संबंधित है और दूसरा बौद्ध धर्म से। तो बौद्ध धर्म का यहाँ पे बहुत कम मिला है और शैव धर्म का अधिक मिला है, इसीलिए कह रहा है मुख्यतः, यानी कि मुख्यतः ये शब्द लगाया है, ठीक है। यही क्वेश्चन यहाँ पे डिकोड करना है। जो बच्चे क्या करेंगे, इसको पढ़ेंगे, उनको पता रहेगा कि दोनों वहाँ तो एलिफेंटा में शैव धर्म और बौद्ध धर्म दोनों उपस्थित हैं, और इसमें देखेगा तो कंफ्यूज हो जाएगा। और जबकि मुख्यतः यहाँ पे यही शब्द इंपॉर्टेंट है, मुख्यतः एलिफेंटा की गुफाओं में मुख्यतः जो है ये शब्द लिखा है, यही इंपॉर्टेंट है। अगर मुख्यतः लिखा, लिखा रहे तो उसमें जो ऑप्शन होगा सी होगा, शैव धर्म, अर्थात शैव धर्म से संबंधित है। और बौद्ध धर्म की दो गुफा, अब यहाँ पे हम बात कर लें थोड़ा दोस्तों एलिफेंटा के बारे में। तो एलिफेंटा में जो है सात गुफाओं का मिश्रण मिला है, यानी कि सात गुफाएं हैं। ये मुंबई में है। कहाँ? मुंबई में है। और इसके साथ में जो पांच गुफाएं हैं वो हिंदुओं से संबंधित हैं, और जबकि दो गुफा और बचती हैं वो किससे संबंधित है? तो बौद्ध धर्म से संबंधित है, ठीक है दोस्तों। इसको भी विश्व विरासत स्थल में उन्नीस सौ सत्तासी में, कब? उन्नीस सौ सत्तासी में विश्व विरासत, विश्व विरासत स्थल या विश्व धरोहर स्थल में या वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसे मिलाया गया या घोषित किया गया। तो ठीक है, कब घोषित किया गया? तो उन्नीस सौ सत्तासी में। बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे बात कर लेते हैं। और इससे संबंधित यानी कि किस शासक ने इसको एलिफेंटा की गुफाओं का निर्माण किया था, अभी आगे इस क्वेश्चन मिलेगा तो उस पर भी बताते हैं। यह क्वेश्चन UPPC, यूपी लोअर सब और यूपी यूडीए और एलडीए इस क्वेश्चन पूछा गया है। आगे बात करते हैं, करा एलिफेंटा के स्मारक प्राचीन स्मारक हैं बौद्ध से, जैन से, शैव से, वैष्णव से। तो पीछे हमने बात कर ही लिया है दोस्तों कि इसमें शैव और बौद्ध धर्म पाए गए हैं, तो इसमें एक और तीन सही होगा, ऑप्शन डी सही है। आगे क्वेश्चन आगे कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि एलिफेंटा यही यानी कि शासक से संबंधित तो क्वेश्चन पूछता है, एलिफेंटा के प्रसिद्ध शैल को काट कर बनाए गए मंदिरों का श्रेय दिया जाता है। जो एलिफेंटा का शैल यानी कि एलिफेंटा को काट कर जो बनाया गया है शैल यानी कि शैल मंदिर, वो किस किसने बनवाया था या किस शासक ने इसका सहयोग किया था? तो ऑप्शन देख लेते हैं, चालुक्यों को, चोलों को, पल्लवों को या राष्ट्रकूटों को। तो इसका श्रेय दिया जाता है राष्ट्रकूटों को। किसे? राष्ट्रकूट ने इनका निर्माण करवाया था। तो किस सन के बीच में? आठवीं शताब्दी से, ओ, पाँचवीं शताब्दी से लेके दोस्तों, पाँचवीं शताब्दी से लेके आठवीं सदी के बीच तक जो हमें देखने को मिलता है वो राष्ट्रकूट के राष्ट्रकूट शासन द्वारा, शासक द्वारा एलिफेंटा, एलिफेंटा के, एलिफेंटा के मंदिरों का निर्माण करवाया जाता है। किसके द्वारा? राष्ट्रकूटों के द्वारा। आगे बात करते हैं, करा निम्नलिखित में से कौन सी गुफा त्रिमूर्ति, <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये क्वेश्चन, त्रिमूर्ति के लिए विख्यात है। अजंता, भाजा, एलिफेंटा, एलोरा। तो त्रिमूर्ति के लिए जो दो, दोस्तों विश्वविख्यात है क्या त्रिमूर्ति के लिए, वो है एलिफेंटा। क्या ऑप्शन सी है एलिफेंटा। इसके साथ में एलिफेंटा से संबंधित कुछ क्वेश्चन यहाँ पे और बता दे रहे हैं, दिमाग में छाप लीजिए, कॉपी में भी उतार लीजिएगा। अर्धना, अगर शिल्पकला के बारे में बात करते हैं यहाँ पे, तो शिल्प यानी कि एलिफेंटा में तो शिल्पकला के कक्षों में अर्धनारीश्वर, कल्याण शिव, सुंदर शिव, रावण का, रावण द्वारा, रावण द्वारा कैलाश पर्वत पर तप करने का दृश्य और इसके साथ साथ में नटराज शिव मूर्ति जो है, इन सभी का शिल्पकला देखने को हमें मिलता है। कहाँ पे? तो एलिफेंटा में देखने को मिलता है। आगे बौद्ध हिंदू जैन, क्या बौद्ध हिंदू जैन शैल कृत गुहाएं एक साथ विद्यमान है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अजंता से, एलिफेंटा से, एलोरा से, कार्ले से, तो तीनों जो विद्यमान है वो अजंता में है। क्या तीनों जो विद्यमान है दोस्तों वो किस में विद्यमान है? अजंता में। जबकि एलोरा में जो है, एलोरा में सॉरी एलिफेंटा में दोस्तों कौन कौन से हैं? एलिफेंटा में सिर्फ हमें कौन से दो ही धर्म देखने को मिलते हैं। कौन कौन? तो हिंदू धर्म और बौद्ध धर्म। कार्ले जो है ये बौद्ध धर्म से ही संबंधित है। एलोरा, एलोरा दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या एलोरा जो है, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे हमने आपको आंसर गलत बता दिया है, जो ऑप्शन इसका सही है रिपीट करते हैं फिर से, बौद्ध, हिंदू और जैन शैलकृत गुहाएं एक साथ विद्यमान है, तो कहाँ पे? एलोरा में दोस्तों, ठीक है, एलोरा में हमें देखने को मिलती है। जबकि अजंता में अभी हम पीछे पड़े, यहाँ पे बौद्ध और जैन से संबंधित, ओ सॉरी, हिंदू और जैन से संबंधित क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। एलिफेंटा, एलिफेंटा में हिंदू और बौद्ध से संबंधित क्वेश्चन हमें देख, या हिंदू और बौद्ध धर्म देखने को एलिफेंटा में मिलते हैं। कार्ले में, कार्ले में बौद्ध से संबंधित क्वेश्चन यानी कि बौद्ध से संबंधित मंदिर देखने को या गुफा देखने को मिलता है। आगे क्वेश्चन कह रहा एलोरा में गुफाएं और शैलकृत मंदिर हैं किसके? तो वही फिर से क्वेश्चन पूछा है दोस्तों, एलोरा में क्या, एलोरा में तो ऑप्शन वही है हिंदू, बौद्ध और जैन। यहाँ तीनों हिंदू, बौद्ध और जैन से संबंधित गुफाएं हमें देखने को मिलती हैं या शैलकृत मंदिर देखने को मिलता है कहाँ पे? तो एलोरा में देखने को मिलता है। बौद्धों और जैन, बौद्धों और जैन जो है ये कहाँ पे, तो हमें कहाँ पे देखने को मिलता है दोस्तों? बौद्ध और जैन, बौद्ध और जैन कहाँ देखने को मिलते? तो कहीं नहीं मिलते हैं, ठीक है दोस्तों। <laughs> बौद्धों और जैनों के जो मंदिर हैं वो ऐसे कहीं किसी भी गुफा में हमें देखने को नहीं मिलता है, और जबकि हिंदू और जैनों का भी नहीं देखने को एक साथ मिलता है। हिंदू, हिंदू और जैन का, सॉरी दोस्तों अभी हम पीछे पढ़े थे कहाँ पे, अभी हिंदू और जैन के हमें देखने को मिलते हैं कहाँ, अभी बात किए थे तो खजुराहो में देखने को मिलते हैं। और बौद्ध जो है, बौद्ध जो है दोस्तों सिर्फ अजंता की गुफा जो है, क्या अजंता की जो गुफा है वो मैक्सिमम जो है वो बौद्धों से ही संबंधित है। आगे बात करते हैं, कह रहा है एलोरा में गुहा, गुहा मंदिर संबंधित है, तो हिंदू धर्म से, बौद्ध धर्म से, जैन धर्म से। अभी पीछे बात कर लिए तीनों तीनों संबंधित हैं एलोरा में, बौद्ध, जैन, हिंदू, तो ऑप्शन इसमें डी सही है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कह रहा इंपॉर्टेंट ये भी है दोस्तों, कह रहा प्राचीन भारत में गुप्त काल से संबंधित गुफा चित्रांकन के केवल दो उदाहरण उपलब्ध हैं। इनमें से एक अजंता की गुफाओं में किया गया है, किया गया चित्रांकन है, और गुप्त काल के चित्रांकन का दूसरा अवशिष्ट किस स्थान पर उपलब्ध है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोस्तों क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी से डायरेक्ट ऐसे उठा लिया गया है, वहाँ पे दोनों का ऐसे बताया गया है। जब गुप्त काल आप पढ़ेंगे गुप्त काल का स्थापत्य कला में, तो उसमें ऐसे लिखा गया है कि इस इसमें जो है यानी कि दो उदाहरण उपलब्ध हैं, एक उदाहरण जो अजंता की गुफा में और दूसरा जो है पूछ रहा है वो, वो हम यहाँ पे बताने वाले हैं। तो दोस्तों इसका जो ऑप्शन सही है क्या ऑप्शन इसमें अगर हम पढ़ लेते हैं तो ऑप्शन ए है बाघ गुफा और बी है एलोरा गुफा, सी है लोमस ऋषि गुफा, डी है नासिक गुफा। तो इसका जो ऑप्शन सही है वो ऑप्शन ए सही है। क्या ऑप्शन ए सही है, बाघ गुफा। बाघ गुफा बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये गुप्त काल से यानी कि गुप्त काल का दूसरा उदाहरण है क्या बाघ गुफा में हमें देखने को मिलता है। अजंता में बौद्ध से संबंधित चित्रकारी की गई है। क्या अजंता में बौद्ध से संबंधित चित्रकारी की गई है। और लोम ऋषि, लोमस ऋषि का जो चित्र है दोस्तों है वो मौर्यकालीन ही है। क्या ये मौर्यकाल, लोमस ऋषि जो गुफा है वो मौर्यकालीन गुफा है जो कि बराबर की पहाड़ियों में स्थित है। क्या? बराबर की पहाड़ियों में स्थित है। और नासिक गुफाएं जो हैं, ये नासिक गुफाएं जो चौथा ऑप्शन है डी, ये सातवाहन साम्राज्य से है संबंधित। क्या? नासिक गुफाओं को सातवाहन साम्राज्य ने बनवाया था। कौन, किसने बनवाया था? तो नासिक की गुफाओं को सातवाहन ने बनवाया था। एलोरा, एलोरा पीछे हम बात ही कर ही चुके हैं दोस्तों। एलो, एलोरा जो गुफा है, क्या एलोरा जो गुफा है ये राष्ट्रकूटों के द्वारा निर्माण किया गया था, ठीक है। एलोरा की जो गुफा है राष्ट्रकूटों के द्वारा निर्माण किया गया था। अगला क्वेश्चन कह रहा है कौन सा निम्नलिखित, निम्नलिखित में से कौन सा एक शैलकृत स्थापत्य का उदाहरण है? तटीय मंदिर, मामल्लपुरम, राजराजेश्वर मंदिर तंजाउर, कैलाश मंदिर एलोरा, जगन्नाथ मंदिर पुरी। बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ये कहाँ पे, इसका ऑप्शन जो सही है ये सी सही है। तो शैलकृत स्थापत्य का उदाहरण हमें अगर देखने को मिलता है तो कौन सा है? कैलाश मंदिर। कौन? एलोरा से संबंधित, ठीक है। तो ये जो मंदिर है ये शैलकृत स्थापत्य का उदाहरण है। ये किसमें बनाया गया है? तो द्रविड़ शैली में दोस्तों, इसे इंपॉर्टेंट है, द्रविड़ शैली में इसको बनवाया था किसने? तो राष्ट्रकूट, राष्ट्रकूट का शासक कृष्ण प्रथम ने, कृष्ण, कृष्ण प्रथम ने किसे, किसे बनवाया था, किस मंदिर को? तो कैलाश मंदिर को कृष्ण प्रथम ने ही बनवाया था सर्वप्रथम, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और कृष्ण प्रथम राष्ट्रकूट राजवंश से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, राजराजेश्वर तंजावर मंदिर और जगन्नाथ का पुरी मंदिर, ये जगन्नाथ जो है विष्णु से संबंधित है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये मामल्लपुरम शैली में तटीय शोर मंदिर, ठीक है, तटीय मंदिर या शोर मंदिर इसी को कहते हैं। तो मामल्लपुरम शैली में इसका निर्माण किया गया है, क्या? पल्लवों द्वारा। ये मामल्लपुरम जो शैली है ये पल्लव के काल में शैली विकसित हुआ था। कौन? मामल्लपुरम, पल्लव के काल में ही तटीय मंदिर का निर्माण करवाया गया था। आगे तो निम्न स्थानों में से बौद्ध गुफा मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। बौद्ध गुफा मंदिर के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? बौद्ध गुफा के लिए सिर्फ तो एलिफेंटा, ना, नालंदा, अजंता और खजुराहो। तो पहले भी बात कर चुके हैं कि अजंता में जो है सबसे ज़्यादा बौद्ध गुफाएं हमें देखने को मिलती हैं। कहाँ? अजंता में, ठीक है। खजुराहो में दोस्तों, खजुराहो में इम्पोर्टेंट है, हमने पहले ही बता दिया है। खजुराहो में वैष्णव, शैव और शाक्त, इसके साथ साथ में जैन के मंदिर हमें देखने को मिलते हैं। और एलिफेंटा में हिंदू, बौद्ध, जैन तीनों को, तीनों का, तीनों धर्म का मंदिर या स्थापत्य देखने को मिलता है। किस मंदिर में? तो एलिफेंटा में ही देखने को मिलता है। नालंदा विश्वविद्यालय तो कुमारगुप्त प्रथम ने इसका निर्माण करवाया था, नालंदा विश्वविद्यालय संबंधित। आगे क्वेश्चन कह रहा एलोरा गुफाओं का निर्माण करवाया था, तो राष्ट्रकूटों ने क्या? राष्ट्रकूटों ने एलोरा, एलोरा गुफा का निर्माण करवाया था, ठीक है। किसने? राष्ट्रकूटों ने। और पल्लवों के द्वारा मामल्ल शैली में शोर मंदिर या तटीय मंदिर का निर्माण देखने को मिलता है। ये एक नई कला है। आगे बात करते हैं अगला क्वेश्चन, इसमें इंपॉर्टेंट है, कह रहा निम्नलिखित निम्नलिखित मंदिरों में से किसे शैलकृत स्थापत स्थापत्य का आश्चर्य माना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, शैलकृत पूछ रहा है दोस्तों। तो ए है बृहदेश्वर मंदिर तंजावुर, बी है लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर, सी है कैलाश मंदिर एलोरा, क्या कैलाश मंदिर एलोरा, और डी है कंदरिया महादेव का मंदिर खजुराहो, खजुराहो क्या खजुराहो। तो इसमें जो ऑप्शन है दोस्तों <clears throat> इसमें जो ऑप्शन है तो वो ऑप्शन सी है, क्या ऑप्शन सी है कैलाश मंदिर एलोरा जो है ये अपने शैलकृत में शैलकृत स्थापत्य का आश्चर्यजनक माना जाता है। क्यों? तो इसके बारे में थोड़ा सा हम बात करते हैं। एलोर, एलोरा का कैलाश मंदिर शैलकृत स्थापत्य का आश्चर्य माना जाता है। यह शिव मंदिर अपनी आश्चर्यजनक शैली के लिए विश्व प्रसिद्ध है। ये क्या शिव मंदिर है, अपने आश्चर्यजनक शैली के लिए विश्व प्रसिद्ध है। क्यों? क्योंकि ये द्रविड़ शैली में निर्मित किया गया है। इसके साथ में इसका निर्माण किसने करवाया था? कृष्ण कृष्ण प्रथम ने अत्याधन अत्याधिक धन व्यय करवा के बनवाया था, ठीक है, कैलाश मंदिर का। आगे बात करते हैं, और कंदरिया का महादेव जो मंदिर है ये खजुराहो मंदिर स्थापत्य में सबसे बड़ा स्मारक है और ये पश्चिमी समूह के अंतर्गत आता है, ठीक है। आगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों कह रहा है, ये कट गया है लेकिन हम पढ़ दे रहे हैं, किस वंश ने एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया? तो पहले ही बता चुके हैं, राष्ट्रकूट जो है, क्या राष्ट्रकूट वही इसका निर्माण करवाया था, किसका? एलो, एलोरा का कैलाश मंदिर। और बात कर ले दोस्तों, ये क्वेश्चन है, कह रहा है कौन सा, क्या कौन सा बृहद मंदिर के प्रारंभिक अभिकल्पना अभिकल्पना तथा निर्माण सूर्यवर्मन द्वितीय के राज्यकाल के दौरान हुआ? तो इसमें सूर्यवर्मन राजा जो है उसके काल में कौन सा जो बृहद मंदिर निर्माण करवाया गया, कौन सा है? चारों में से एक एक करके बात कर लेते हैं। तो श्री मरियम्मन मंदिर जो है, बी ऑप्शन है अंकोर वाट, सी है बाटू केव जो मंदिर और डी है कामाख्या मंदिर। तो इसमें जो ऑप्शन सही है दोस्तों ये बी है, क्या अंकोर अंकोर वाट का मंदिर। तो ये कंबोडिया में है, क्या ये कंबोडिया में विष्णु की मंदिर है, क्या कंबोडिया में विष्णु की मंदिर है। और इसको भी क्या, इसे भी यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में घोषित किया गया है, इसे भी अंकोर वाट को भी, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये किस काल में बनवाया गया था? तो इसका निर्माण जो हुआ था 1113 ईस्वी से लेके 1150 के बीच में इसका निर्माण करवाया गया था। आगे क्वेश्चन, द्रविड़ शैली के मंदिरों में गोपुरम से तात्पर्य है, ठीक है, गोपुरम से तात्पर्य है द्रविड़ मंदिर में, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो क्या है गोपुरम से संबंधित? तो ऑप्शन देख लेते हैं, गर्भगृह से, दीवार पर की गई चित्रकारी से, शिखर से और तोरण से उप, तोरण के ऊपर बने अलंकृत एवं बहुमंजिला भवन से। तो इसमें गोपुरम पूछ रहा है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, जो हमारे lecture को नहीं देखे हैं क्या हिस्ट्री के, acient history के, वो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, वहाँ पे इसका हमने वर्णन अच्छे से किया है, ठीक है। अब बात करते हैं तो इसमें ऑप्शन जो सही है डी सही है, तोरण के ऊपर बने अलंकृत एवं बहुमंजिला भवन से संबंधित है कौन? ये गोपुरम, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और इसके बारे में थोड़ा सा हम बात करते हैं, कि जो भव्य एवं विशाल और प्राच-, प्राच-, प्रचुर मात्रा में शिल्प, शिल्पकारिता से अंकित किया गया है। कौन? ये, अ, गोपुरम, यानी कि द्रविड़ शैली में जो मंदिर स्थापित किए गए हैं, गोपुरम जो होता है वो भव्य और विशाल प्रचुर मात्रा में शिल्पकारिता देखने को हमें मिलता है, ठीक है, किसमें? लेकिन हम बात करते हैं पांड्यकालीन वास्तुकला की विशेषता जो मंदिर थी उसमें गोपुरम हमें देखने को नहीं मिलता है, ठीक है, गोपुरम हमें वहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। अब बात कर लेते हैं आगे अगला क्वेश्चन। अभी ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये पूछता रहता है दोस्तों, अगर इस कह रहा कौन सुमेलित है, अगर आपको याद रहेगा चारों ऑप्शन तभी ये क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो पाता है, इसीलिए हम चारों ऑप्शन की भी व्याख्या करते रहते हैं। कह रहा है एलोरा की गुफा शक से संबंधित है, मीनाक्षी मंदिर पल्लव से संबंधित है, खजुराहो मंदिर चंदेल से संबंधित है और महाबलीपुरम का मंदिर जो है राष्ट्रकूट से संबंधित है। तो कौन सा इसमें ऑप्शन दोस्तों सही है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही है? खजुराहो का मंदिर। क्या खजुराहो का जो मंदिर है उस किसने बनवाया था? तो चंदेलों ने बनवाया था। राष्ट्रकूट, राष्ट्रकूट क्या? एलोरा, एलोरा राष्ट्रकूट के मन-, अ, राष्ट्रकूटों ने इसका निर्माण करवाया था। पल्लव मामल्ल शैली में शोर तटीय मंदिर या शोर मंदिर का, अ, निर्माण करवाया था। किस, किसने? पल्लवों ने। अब आगे बात कर लेते हैं। कह रहा है ये भी सुमेलित करना है दोस्तों, तो एक एक करके पहले सुमेलित कर लेते हैं फिर ऑप्शन देखते हैं। ए है सूर्य मंदिर, बी है लिंगराज मंदिर, सी है हवा महल और डी है गोमतेश्वर म-, का प्रतिमा, ठीक है। तो ऑप्शन देख लेते हैं। सूर्य का कोराण मंदिर, कोणार्क मंदिर, क्या सूर्य का कोणार्क मंदिर इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और हवा महल जो कहाँ पे है? जयपुर में ही है। क्या हवा महल जयपुर में ही स्थित है, ठीक है, इंपॉर्टेंट दोस्तों। और इसके साथ में जो गोमतेश्वर की प्रसिद्ध म-, प्रतिमा है वो कहाँ पे है? ये, ये है दोस्तों, कहाँ पे है? ये है कर्नाटक, यानी कि इसका पहला सही है। और बचा एक लिंगराज मंदिर, तो लिंगराज मंदिर जो है ये भुवनेश्वर में है। क्या? भुवनेश्वर में है। तो पहले का दूसरा और दूसरे का चौथा ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा है। पहले का दूसरा, दूसरे का चौथा और तीसरे का तीसरा ही। तो ऑप्शन इसमें ए अगर देख र-, देख रहे हैं, ऑप्शन ए ही इसमें, सॉरी ऑप्शन, हाँ सॉरी दोस्तों, ऑप्शन ए ही इसमें सही है, ठीक है, ऑप्शन ए ही इसमें क्या सही है, ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन बात कर लेते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सुमे-, सुमेलित करना है, एक एक करके इसको भी हम देख लेते हैं, तो ऑप्शन अभी बाद में देखेंगे। पहला क्या है, नालंदा पूछ रहा है ए, इसको मिलाना है, नालंदा क्या था। और दूसरा क्या है, सारनाथ, इसको भी मिलाना है, कहाँ पे है। तीसरा सांची, चौथा कोणार्क। तो एक एक करके मिलाते हैं। नालंदा विश्वविद्यालय से संबंधित है, ठीक है, नालंदा जो जगह है वहाँ पे नालंदा विश्वविद्यालय स्थित था। और इसके साथ में सांची, सांची में क्या है? स्तूप है। सी का चौथा संबंधित है। सारनाथ में अशोक का स्तंभ है। क्या? अशोक का स्तंभ कहाँ पे है? सारनाथ में। और कोणार्क बचा यानी कि डी, तो यह सूर्य मंदिर, सूर्य मंदिर यहाँ पे बनाया गया है कोणार्क में। तो ऑप्शन इसका क्या हुआ? पहले का दूसरा और दूसरे का पहला, तीसरे का चौथा, चौथे का तीसरा। ऑप्शन देख लेते हैं कौन है दोस्तों इसमें। पहले का दूसरा, दूसरे का पहला। तो ऑप्शन इसमें हमें बी दिख रहा है। क्या? बी, पहले का दूसरा, दूसरे का पहला और तीसरे का चौथा, चौथे का तीसरा, मिलान कर ही लिए हैं, तो ऑप्शन इसमें बी सही है। अगला क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पंचायतन शैली में देख लीजिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है ये पंचायतन शैली। भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में पंचायतन शब्द किसके लिए निर्दिष्ट किया गया है या प्रयोग किया गया है? ऑप्शन ए ग्राम के ज्येष्ठ जनों की सभा, बी है धार्मिक संप्रदाय, सी है मंदिर रचना शैली, डी है प्रशासनिक अधिकारी से। तो ये जो पंचायतन शैली है ये मंदिर रचना शैली से संबंधित है और किसके काल में ये विकसित हुआ? तो पल्लव के, क्या, क्या पल्लव शासक के काल में पंचायतन शैली का हमें विकास देखने को मिलता है सर्वप्रथम। और बात कर लेते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसमें क्या करना है, भारतीय कला, आपसे पहले क्वेश्चन हम देख लेते हैं। कह रहा है कि भारतीय कला व संस्कृत के इतिहास के संदर्भ संबंध में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ विख्यात मूर्ति शिल्प है, दूसरे तरफ स्थल है। तो ये तीन स्थल इसमें दिए गए हैं। क्या तीन स्थल दिए गए हैं, कौन कौन से हैं देख लेते हैं एक एक करके। अब ऑप्शन और पहले कथनों को पढ़ते हैं। कह रहा है बुद्ध के महापरिनिर्वाण की एक भव्य प्रतिमा जिसके ऊपर की ओर अनेकों दैवी संगीत तथा नीचे की ओर अनेक दुखी अनुयायी दर्शाए गए हैं। तो क्या ये अजंता के गुफाओं में देखने को मिलता है मूर्ति शिल्प में? तो स्पष्ट रूप से हम कह सकते हैं हाँ, ऐसा मिलता है। कहाँ? अजंता की गुफाओं में हमें देखने को मिलता है, ठीक है। और दूसरा है माउंट आबू से संबंधित, माउंट आबू गुफा में पूछ रहा है, प्रस्तर पर उत्कीर्ण विष्णु के वराह अवतार की विशाल प्रतिमा जिन जिनमें यह देवी पृथ्वी को गहरे विक्षुब्ध सागर से उबरते हुए दर्शाया गया है। तो क्या ये माउंट आबू से संबंधित है? तो ये गलत है दोस्तों। क्या यही गलत है? क्या ये गलत है? क्योंकि वराह अवतार जो मंदिर है, क्या वराह अवतार मंदिर जो है ये कहाँ से संबंधित है? तो ये वराह अवतार जो मंदिर है ये आपको देखने का देखने को मिलेगा खजुराहो के मंदिर में। क्या खजुराहो के पश्चिमी समूह में वराह अवतार मंदिर है। और दशा अवतार मंदिर जो है वो एलोरा से संबंधित है। कहाँ से? एलोरा से संबंधित है। और डी तीसरा देख लेते हैं, विशाल गोलाशयों पर उत्कीर्ण अर्जुन की तपस्या या गंगा अवतरण का जो है वो मामल्लपुरम में क्या हमें देखने को मिलता है? तो हाँ, ये बात सही है, गंगा और यमुना का अवतरण हमें देखने को मिलता है मामल्लपुरम शैली में, ठीक है, पल्लव के शासनकाल में। तो एक और तीन इसमें सही है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, एक और तीन क्या है? हाँ है ऑप्शन सी, ऑप्शन सी ही इसका सही है। अगला क्वेश्चन, ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है।
कह रहा है कि क्वेश्चन क्या है, भारत के कला और पुरातात्विक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस एक का सबसे पहले निर्माण किया गया था? ये चार है दोस्तों, चारों में पूछ रहा है। एक कह रहा है भुवनेश्वर स्थित लिंगराज मंदिर, धौली स्थित शैलकृत मंदिर, महाबलीपुरम स्थित शैलकृत स्मारक, और डी जो पूछ रहा है उदयगिरी स्थित बराह मूर्ति। तो ऑप्शन जो इसमें सही है, ऑप्शन हम की बात कर लेते हैं तो बी धौली स्थित शैलकृत हाथी। तो ये क्या है दोस्तों, धौली स्थित शैलकृत हाथी क्या है, ये मौर्यकालीन स्थापत्य का उदाहरण है। आप जब धौली में जाएंगे तो वहाँ ऐसा लगेगा कि गुफा से मानो एक हाथी, सजीव हाथी, क्या सजीव हाथी निकल रहा है दोस्तों, ठीक है। अब इसमें आगे बात करते हैं दोस्तों, कह रहा है प्रसिद्ध प्रसिद्ध नैमिषारण्य तीर्थ जो है, प्रसिद्ध नैमिषारण्य तीर्थ निम्न जनपदों में से किस एक में उपस्थित है? तो ऑप्शन क्या क्या है, उज्जैन, मथुरा, सीतापुर और जबलपुर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। पीछे थोड़ा दोस्तों हम यहाँ पे इसका थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन कर लेते हैं। जैसे ए ए इसमें जो दिया गया है क्या, ए जो है वो भुवनेश्वर स्थित लिंगराज मंदिर जो है ये नागर शैली में, क्या नागर शैली में ये बनाया गया है, ठीक है। कि किस शैली में, नागर शैली में। तो ये सात सातवीं शताब्दी में ललाट टेडू केसरी ने बनवाया था इसे। कब, किसने, सातवीं सदी में ललाट टेडू केसरी ने बनवाया था। और बात कर लेते हैं महाबलीपुरम। तो महाबलीपुरम जो है इससे पल्लव के शासक काल शासन में सातवीं शताब्दी में बनता है। कौन सा, महाबलीपुरम दोस्तों, ठीक है। और उदय उदयगिरी में स्थित जो है बराह मूर्ति की मूर्ति वो गुप्त काल से संबंधित है। क्या, उदयगिरी का जो स्थित बराह मूर्ति है ये किस काल से संबंधित है, तो गुप्त काल से संबंधित है। ये आईएएस 2015 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। इसी प्रकार से क्वेश्चन पूछता है दोस्तों। आगे बात कर लेते हैं तो, तो इसका आंसर दोस्तों क्या है, नैमिषारण्य जो तीर्थ है वो क्या कहाँ से संबंधित है, कहाँ से संबंधित है दोस्तों वो, तो ये मथुरा से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, <clears throat> Songiri जहाँ 108 जैन मंदिर बने हुए हैं किसके सन्निकट स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट है। कह रहा सोनगिरी जहाँ पे 108 मंदिर है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या कह रहा है दोस्तों, ऑप्शन है इसमें, ऑप्शन है दतिया, बी है झांसी, सी है ओरछा, डी है ललितपुर। क्या ललितपुर। तो इसमें जो ऑप्शन सही है क्या ए सही है, ए सही है। तो सोनगिरी दतिया यानी कि मध्य प्रदेश से 15 किलोमीटर दूर स्थित है। यह दिगंबर जैनियों का पवित्र स्थान है। क्या ये दिगंबर से संबंधित है? कहाँ पे? ये सोनगिरी में जो जैन मंदिर हमें मिले हुए हैं। यहाँ पे वर्तमान 77 मंदिर पहाड़ी पर और 26 गांव में स्थित है, यानी कि कुल मिला के 108 मंदिर हैं, ठीक है। कहाँ पे? ये सोनगिरी पर्वत पर, ठीक है। भगवान चंद्र प्रभु से संबंधित सत्तावनवां मंदिर यहाँ पे बनाया गया है जो सबसे उत्तम है। आगे बात करते हैं दिलवाड़ा का जैन मंदिर। दिलवा, दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ पे है? तो पीछे हम बात किए थे माउंट आबू। क्या माउंट आबू पर राजस्थान के दिलवाड़ा जैन मंदिर बनवाया गया है। सोनगिरी अभी तो हम बात कर चुके हैं क्या, <clears throat> यहाँ पे भी जैन से संबंधित ही हमें देखने को मिलता है। क्या मिलता है? 108 मंदिरों को देखने को मिलता है। और गिरनार, गिरनार जूना, जूनागढ़ का जूनागढ़ अभिलेख या गिरनार अभिलेख किससे संबंधित है? रुद्रदामन दोस्तों। क्या? रुद्रदामन, ठीक है, इसे इंपॉर्टेंट है, इसे दिमाग में छाप लीजिए। आगे प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? तो विरूपाक्ष मंदिर पूछ रहा है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर हमें कहाँ देखने को मिलेगा? तो दोस्तों ऑप्शन है भद्राचलम ए, ऑप्शन बी है चिदम्बरम, सी है हम्पी और डी है जो है श्री कालहस्ती। तो इसमें जो ऑप्शन सी सही है क्या? हम्पी। तो विरूपाक्ष मंदिर जो है हम्पी, हम्पी विरूपाक्ष, हम्पी विरूपाक्ष, तो विरूपाक्ष मंदिर हम्पी में है। और बात कर लेते हैं दोस्तों, तो इस क्वेश्चन में पूछ रहा है एलो, एलोरा का कैलाश मंदिर निर्माण किसने करवाया था? तो पीछे ये भी क्वेश्चन हम कर चुके हैं, राष्ट्रकूटों द्वारा। क्या? राष्ट्रकूटों द्वारा। आगे बात करते हैं दोस्तों, तो एलोरा में प्रसिद्ध कैलाश मंदिर के निर्माण में कौन शासक संबंध रहा? तो पीछे बात कर चुके हैं राष्ट्रकूट। क्या? राष्ट्रकूट। और पल्लव जो है ये मामल्ल शैली का विकास करने वाले माने जाते हैं पल्लव, ठीक है। एलोरा में वही शिव मंदिर फिर से किसने बनवाया था? तो किसी कृष्ण प्रथम, ये राष्ट्रकूट नरेश पूछ रहा है। तो शिव मंदिर किसने बनवाया था? कृष्ण प्रथम ने बनवाया था, ठीक है। ग्यारह सौ तेरह ईस्वी के बाद में और ग्यारह सौ पचास के बीच में इसका निर्माण करवाया था शिव मंदिर का, अत्यधिक धन को खर्च करके। आगे बात करते हैं, राष्ट्रकूटों का संरक्षण प्राप्त था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बौद्ध को, जैन को, शैव को या शाक्त को? तो इसमें जो ऑप्शन सही है बी, जैन धर्म को, क्योंकि राष्ट्रकूटों ने जो निर्माण करवाया है, ठीक है, मंदिरों में, तो उन मंदिरों में सबसे ज़्यादा अगर हम देखते हैं तो जैन धर्म के हमें मंदिर देखने को मिलते हैं, ठीक है। एलोरा, ठीक है, एलोरा राष्ट्रकूट से संबंधित है और उसमें आ, आ, क्या बोलते हैं, सबसे ज़्यादा धर्म कौन से देखने को मिलते हैं? तो जैन धर्म देखने को मिलता है। आगे बात कर लेते हैं, अजंता एवं एलोरा की गुफा किस नगर में स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट है। नासिक, मुंबई, औरंगाबाद और पुणे। तो ऑप्शन इसका सी सही है। क्या? औरंगाबाद में ये दोनों गुफाएं हैं, अजंता और एलोरा। इन दोनों के बीच में 100 किलोमीटर के बीच की दूरी है। क्या? 100 किलोमीटर की दूरी है इन दोनों के बीच में, अजंता और एलोरा के बीच में, ठीक है। और नासिक में कार्ले की गुफा मौजूद है।
अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये गुप्त काल से संबंधित जो मंदिर हैं उनसे संबंधित क्वेश्चन पूछा है। तो ऑप्शन ए में गुप्त मंदिर दिया गया है, सी में वो स्थान दिया गया है। तो ईंट से निर्मित मंदिर, दशावतार मंदिर, शिव मंदिर, विष्णु मंदिर, और ये गांव में है। तो हमने lecture में पहले ही बताया था जब हम lecture ले रहे थे कि ये संबंधित क्वेश्चन आता है। अभी देखिएगा कहाँ पे ये क्वेश्चन आया। तो इसका जो ऑप्शन है दोस्तों क्या, ए का ईंट निर्मित मंदिर जो है ये भीतर गांव में है, क्या का-, कानपुर के भीतर गांव में। और दशावतार मंदिर कहाँ है, देवगढ़ में है, दो का दो। शिव मंदिर कहाँ पे है, शिव मंदिर दोस्तों तो भूमरा में है, क्या भूमरा में। विष्णु मंदिर एरण में है, कहाँ पे, एरण में। तो ऑप्शन इसमें कौन सा सही है दोस्तों, पहले का तीसरा, दूसरे का दूसरा और तीसरे का यानी कि सी का चौथा और डी का पहला। देख लेते हैं ऑप्शन कौन सा सही है, पहले का तीसरा, दूसरे का दूसरा और तीसरे का चौथा। तो ऑप्शन इसमें हमें बी दिख रहा है, क्या ऑप्शन बी, ऑप्शन बी ही इसमें सही है। अगला क्वेश्चन <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्यों इंपॉर्टेंट है ये भी देख लेते हैं। तो क्वेश्चन ये है, बादामी की गुफा विचार करना है, ये क्वेश्चन दिया गया है, इस पे विचार करना है। कह रहा है बादामी की गुफा गुफाएं भारत की प्राचीनतम अवशिष्ट शैलकृत गुफाएं हैं। दूसरा, बराबर की शैलकृत गुफाएं सम्राट, सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा मूलतः आजीविकों के लिए बनवाई गई थी। तीसरा, एलोरा में गुफाएं विभिन्न धर्मों के लिए बनवाई गई हैं। तो ऑप्शन इसमें जो सही है बात कर लेते हैं एक एक करके, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात कर रहे हैं <clears throat> क्या बादामी की जो गुफाएं हैं <clears throat> ये प्राचीनतम, यहाँ पे देखो क्या पहले क्या दिया गया <clears throat> सॉरी दोस्तों गले में खराश है। तो क्या कह रहा है कि प्राचीनतम है, जबकि ऐसा नहीं है। प्राचीनतम अगर हम बात करें गुफाओं में तो शैलकृत गुफाओं में तो सबसे प्राचीनतम कौन सा है, भीमबेटका है। तो इस प्रकार ये क्वेश्चन पहला गलत हुआ। दूसरा कह रहा है कि बराबर की शैलकृत गुफाएं सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा मूलतः आजीविकों के लिए बनाई गई थी, तो ये भी गलत है। क्यों? क्योंकि बराबर की जो शैलकृत गुफाएं हैं वो चंद्रगुप्त मौर्य के स्थान पर अशोक ने क्या, अशोक ने इसे बनवाया था। क्या बराबर की गुफाओं को दान किसने दिया था, तो अशोक ने दिया था आजीविकों को। एलोरा में विभिन्न प्रकार के विभिन्न धर्मों के गुफाएं मौजूद हैं, तो ऑप्शन तीन सही है। तो इसका देख लेते हैं कौन सा सही है, ऑप्शन तीसरा सही है, केवल तीन। अब अगली बात करते हैं आगे, आगे क्या है, अजंता की कला को इनमें से किसने प्रश्रय दिया या सहायता दिया, बहुत इंपॉर्टेंट है, चालुक्य, पल्लव, वाकाटक या गंग। तो ऑप्शन जो इसमें सही है दोस्तों सी सही है, वाकाटक। क्या वाकाटक ने इसका निर्माण करवाया था, किसका, तो अजंता की कला का। आगे बात कर लेते हैं अगला, अजंता की गुफाएं निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, बहुत इंपॉर्टेंट है, रामायण से संबंधित है, महाभारत से संबंधित है, जातक कथाओं से संबंधित है या पंचतंत्र की कहानियों से संबंधित है। तो अजंता की जो गुफा है मूल्यता वो बौद्ध धर्म से संबंधित है। और बौद्ध धर्म में हम अगर देखते हैं तो जातक कथाएं प्रचलित बहुत ज़्यादा हैं। तो जातक कथाएं, इसका ऑप्शन क्या हुआ, ऑप्शन क्या हुआ दोस्तों? तो जातक कथाएं से संबंधित है। महाभारत जो है, महाभारत की अगर बात करें तो आप भीमबेटका में महाभारत से संबंधित कुछ कुछ चित्रकारी देख सकते हैं। आगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये कह रहा है, इस पे हमें विचार करना है। निम्नलिखित ऐतिहासिक स्थलों पर विचार कीजिए, अजंता की गुफाएं, लेपाक्षी मंदिर, सांची स्तूप। तो इसमें कह रहा है निम्न उपयुक्त स्थलों में से कौन से, कौन सा या से भित्ति चित्रकला के लिए जाना जाता है। तो ये भित्ति चित्रकला के लिए बात कर रहा है, ठीक है दोस्तों, कौन सा? तो भित्ति चित्रकला अगर हम देखते हैं तो अजंता पहला तो सही है, ठीक है, पहला तो एकदम करेक्ट है दोस्तों। इसके साथ में लेपाक्षी मंदिर, क्या दोस्तों लेपाक्षी मंदिर में भी हमें भित्ति चित्रकला देखने को मिलता है। लेकिन सांची का जो स्तूप है, क्या सांची का जो स्तूप है, यहाँ पे हमें भित्ति चित्रकला स्पष्ट रूप से इसका साक्ष्य हमें देखने को नहीं मिला है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, बुद्ध की जातक कथाओं से संबंधित तोरण बनाए गए हैं। क्या तोरण बनाए गए हैं? तो ऑप्शन एक और दो इसमें सही है, तो केवल एक और दो ही इसमें सही है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कह रहा है, अब ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछ रहा है एक स्थान पे क्या, एक स्थान पे क्या दिया है, स्थान है और दूसरे पे वो राज्य से संबंधित है। हम्पी, हम्पी पूछ रहा है कहाँ से संबंधित है, तो हम्पी कर्नाटक से संबंधित है। कहाँ से? कर्नाटक से संबंधित है। नागार्जुन कोंडा कहाँ से संबंधित है दोस्तों? तो नागार्जुन कोंडा कहाँ से संबंधित है? आंध्र प्रदेश से। और अरिकामेडु, अरिकामेडु और उसके साथ में शिशुपालगढ़, बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं कहाँ से संबंधित है। तो दोस्तों शिशुपालगढ़ जो है कहाँ से संबंधित है? शिशुपालगढ़, शिशुपालगढ़ कहाँ से संबंधित है? ओडिशा से, ओडिशा से संबंधित है। कहाँ से? ओडिशा से संबंधित है। अरिकामेडु जो है ये पांडिचेरी में है। तो पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, तीसरे का चौथा और चौथे का पहला। ऑप्शन देख लेते हैं, पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, चौथ, तीसरे का चौथा, चौथे का पहला। ऑप्शन ए ही इसमें दिख रहा है, ऑप्शन ए सही है। आगे बात करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, ये क्योंकि बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। सूर्य का कोणार्क मंदिर, मतलब कोणार्क का सूर्य मंदिर, क्या कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया? बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ऑप्शन क्या है? नरसिंह देव वर्मन, राजेंद्र चोल, अशोक, कृष्णदेव राय। तो इसको बनवाया था नरसिंह देव प्रथम ने। कि, किसने बनवाया था? नरसिंह देव प्रथम ने इसको इसको बनवाया था। कब बनवाया था? तो तेरहवीं शताब्दी में इसको बनवाया था। ये अपने विशिष्ट शैली के लिए, क्या ये अपने विशिष्ट शैली के लिए बहुत प्रसिद्ध है। इस मंदिर का आधार एक विशाल चबूतरा है। इसके चारों ओर पत्थर के तराशे हुए बाहर पहिए लगाए गए हैं और सूर्य के रथ का, का पूरा आभास देने के लिए चबूतरे के सामने जो सीढ़ियां हैं उनमें सात अश्वों की स्वतंत्र मूर्तियां लगी हैं। किसमें दोस्तों? तो सूर्य के कोणार्क मंदिर में। इसी से संबंधित द्रौपदी का रथ है भी, और वो भी अभी बात करते हैं आगे करके, ठीक है। और कोणार्क के शिव मंदिर को काला पेगोडा, क्या ब्लैक पेगोडा भी कहा जाता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसे दिमाग में छाप लीजिए जो बताए हैं। आगे अगला क्वेश्चन वही है कि श्याम या काला पैगोडा किसको कहा जाता है? तो कोणार्क का सूर्य मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है। और दशा देवगढ़ का दशावतार मंदिर जो है ये गुप्त काल में बनाया गया था, ईंट से निर्मित। और सौर मंदिर या इसे तटीय मंदिर कहा जाता है, ये मामलपुर शैली में निर्माण किया गया है इसका पल्लव शासकों के द्वारा। खजुराहो, क्या खजुराहो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या खजुराहो? तो खजुराहो पूछ रहा है किसने बनवाया था, तो खजुराहो का जो निर्माण हुआ था, क्या खजुराहो का जो हम निर्माण देखते हैं दोस्तों, तो वाकाटक वंश, क्या वाकाटक वंश इससे संबंधित हमें देखने को मिलते हैं। तो खजुरा खजुराहो के बारे में पीछे हम विस्तृत व्याख्या कर ही चुके हैं। अगला क्वेश्चन, तो वही सूर्य मंदिर कहाँ पे है? तो कोणार्क मंदिर में, सूर्य मंदिर कहाँ है? कोणार्क में स्थित है। आगे जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? बंगाल, उड़ीसा, केरल, उत्तर प्रदेश। तो जगन्नाथ मंदिर जो है उड़ीसा में स्थित है। आगे बात करते हैं, उड़ीसा में नष्ट होने से बचे निम्न निम्न निम्नांकित मंदिरों में सब सबसे या सर्वाधिक बड़ा और सबसे ऊंचा मंदिर कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट है। <clears throat> Brahma ब्रह्मावेश्वर मंदिर, <clears throat> Jagannath मंदिर, लिंगराज मंदिर, <clears throat> इसके साथ में राजा रानी मंदिर। क्या राजा रानी मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो इस क्वेश्चन के आने के पीछे एक कारण है दोस्तों। क्या कारण है कि अगर पूछे नागर शैली में संबंध, नागर शैली में सबसे शुद्ध नागर शैली की रचना हमें कहाँ देखने को मिलती है? तो लिंगराज मंदिर में। ये नागर शैली में इसको बनाया गया है। क्या तीन शैलियाँ हैं दोस्तों, एक है नागर शैली और दूसरा है बेसर शैली, तीसरा है द्रविड़ शैली। तो अगर एक एक शैली की हम बात करते हैं, जैसे नागर शैली, तो हिमालय से लेके विंध्य पर्वत के बीच, क्या हिमालय से लेके विंध्य पर्वत के बीच में हमें नागर शैली देखने को मिलता है, ठीक है। बेसर शैली, वो बेसर शैली विंध्य पर्वत और अजंता, अजंता के जो पर्वत हैं उनके बीच में देखने को मिलता है। अजंता से कन्याकुमारी तक क्या हमें द्रविड़ शैली के मंदिर देखने को मिलते हैं, अगर हम इस प्रकार से बांटते हैं तो। तो इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट मंदिर है दोस्तों लिंगराज मंदिर। क्यों? क्योंकि ये नागर शैली में एकदम शुद्ध नागर शैली का ये उदाहरण है। शुद्ध नागर शैली का उदाहरण लिंगराज मंदिर है, बहुत इंपॉर्टेंट है। लिंगराज मंदिर अवस्थित है कहाँ पे? तो दोस्तों लिंगराज मंदिर कहाँ पे है? उड़ीसा के भुवनेश्वर में स्थित है, ठीक है। आगे मुंडेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? मोढेरा का सूर्य मंदिर बिहार, गुजरात, ओडिशा या बंगाल। तो ऑप्शन कौन सा सही है दोस्तों? मुंडेरा का, मोढेरा का। तो दोस्तों मोढेरा का जो सूर्य मंदिर है यह गुजरात में स्थित है। कहाँ पे? गुजरात में। और इसको कब बनवाया गया था? एक हज़ार छब्बीस ईसा छब्बीस ईस्वी में। बनवाया किसने था और किस, किस शासक ने बनवाया था, किस वंश ने? तो सोलंकी वंश का जो शासक था कौन? एक था भीमदेव। कौन? सोलंकी वंश के शासक राजा भीमदेव ने इसका निर्माण एक हज़ार छब्बीस ईस्वी में करवाया था। किसका? मोढेरा का सूर्य मंदिर। कहाँ पे है यह? गुजरात में स्थित है। आगे बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक तरफ ऐतिहासिक स्थल दिया है, दूसरी तरफ क्या दिया गया है? राज्य। ऐतिहासिक स्थल राज्य। भीमबेटका पूछ रहा है कहाँ पे है, तो मध्य प्रदेश में। शेर टेम्पल या शोर टेम्पल हम्पी कहाँ पे है? कर्नाटक में। मानस कहाँ है? असम में। बचा एक क्या? शोर टेम्पल, तो शोर या शेर टेम्पल ये है तमिलनाडु में। पहले का दूसरा, पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, तीसरे का चौथा, चौथे का पहला। ऑप्शन देख लेते हैं, पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, तो ऑप्शन इसमें हमें बी दिख रहा है, पहले का, पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, तीसरे का चौथा, चौथे का पहला। इसे दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली में निर्मित हैं? बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछता है। भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली में निर्मित हैं? नागर, द्रविड़, बेसर। ठीक है, इसके बारे में भी अभी हम थोड़ा-थोड़ा करके चर्चा कर ले रहे हैं। तो इसका ऑप्शन है क्या? नागर शैली। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है नागर शैली। तो नागर शैली द्रविड़ शैली में बहुत ज़्यादा अलंकरण कर, किया जाता था, ठीक है, बहुत बड़ा बड़ा अलंकरण किया जाता था। और बेसर शैली जो है ये विंध्य पर्वत और अजंता पर्वत के बीच में बेसर शैली विकसित हुआ है। नागर शैली अगर हम देखते हैं तो उत्तरी हिमालय से लेकर विंध्य पर्वत के बीच में और अजंता अजंता पर्वत के बाद और कन्याकुमारी तक अगर हम देखते हैं कौन से मंदिर विकसित हुए हैं तो द्रविड़ शैली विकसित हुए हैं। ये दक्षिण भारत में विकसित हुए हैं, उत्तर भारत में नागर शैली और मध्य भारत में बेसर शैली, ठीक है। इस प्रकार से आप इसे याद रखिएगा। इसी प्रकार से मंदिरों का निर्माण हुआ है। अगर क्वेश्चन आ जाएगा तो आप वहाँ पे भूलेंगे नहीं, आप क्वेश्चन कर ले जाएंगे। अंकोर वाट, तो अंकोर वाट मंदिर जो अंकोर वाट का विष्णु मंदिर है कहाँ स्थित है? जावा, सुमात्रा, कंबोडिया या चंपा। तो ऑप्शन सी इसमें सही है, कंबोडिया। दोस्तों कंबोडिया में स्थित है। अब बोरोबुदुर स्तूप कहाँ स्थित है? कंबोडिया, जावा, सुमात्रा, बोर्निया। तो बोरोबुदुर दोस्तों जावा में स्थित है। क्या? बोरोबुदुर जावा में स्थित है। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, इसमें सूची वन और सूची दो का मिलान करना है। बैजनाथ धाम, सारनाथ, दिलवाड़ा, बद्रीनाथ। तो एक एक करके बात कर लेते हैं। जैसे क्या सारनाथ, तो सारनाथ किससे संबंधित है? बुद्ध के शांति का प्रथम प्रवचन स्थल कौन सा है? सारनाथ। जैन, जैन दिलवाड़ा का जैन मंदिर दोस्तों फेमस है। बद्रीनाथ बचे बद्रीनाथ और बैजनाथ। क्या? बद्रीनाथ और बैजनाथ। बैजनाथ जो संबंधित है दोस्तों, किस मंदिर से संबंधित है? तो बैजनाथ शिव से संबंधित है। बचा एक क्या? बद्रीनाथ। तो बद्रीनाथ विष्णु से संबंधित है। लाल कृष्ण आडवाणी रथ यात्रा याद करिए दोस्तों, ये वहीं से संबंधित है, बद्रीनाथ विष्णु मंदिर, ठीक है। तो पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, तीसरे का पहला और चौथे का चौथा। तो पहले का तीसरा, दूसरा, दूसरे का तीसरा देख लेते हैं कौन सा है। पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, ऑप्शन ए ही इसमें दिख रहा है। पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, तीसरे का पहला, चौथे का चौथा, ठीक है दोस्तों। इसी के साथ में लास्ट क्वेश्चन इस lecture का दोस्तों, ये कटा हुआ है, रहने दीजिए। अब वैसे पूछ रहा होगा ये क्वेश्चन जो है, ये ना, नागर, बेसर और द्रविड़, ये क्वेश्चन जो कटा हुआ है इसमें ये पूछा गया क्वेश्चन में नागर, द्रविड़ और बेसिर, बेसर शैली ये किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है भारतीय मंदिर वास्तु की तीन मुख्य शैलियों से, ठीक है। ये I S पंचानवे में, I S दो हज़ार बारह में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नागर, बेसर और द्रविड़ शैली मुख्यतः संबंधित है तो मंदिर वास्तुकला से संबंधित है। इसी के साथ दोस्तों ये lecture समाप्त होता है। जय हिंद, नमस्कार।